मेंधाक और गिलहरी मेंधाक और गिलहरी एक मेंधाक था और एक गिलहरी थी एक दिन दोनों में दोस्ती हो गई दोनों रोज साथ साथ खेलते और मौच मस्ती करते खेलते खेलते एक दिन गिलहरी से मेंधाक ने कहा गिलहरी बहन, मुझे तो आप शादी करनी है गिलहरी बोली बड़ी ही अच्छी बात है इसमें फिर देर क्यों हो चलो, मैं तुम्हारी शादी अभी करा देती हूँ यह काम तो छटपट हो जाएगा तुम अगर चाहोगे तो मैं तुम्हारी शादी किसी राजकुमारी से करवा दूँगी मेंधक बोला, तो फिर चलो गिलहरी और मेंधक दोनू चल पड़े चलते चलते, रास्ते में ताड का एक पेड मिला ताड के पेड को देखकर, गिलहरी की इच्छा हुई कि वह उस पेड पर चड़ जाए उसने मेंधक से कहा मेंधक भाईया, तुम कुछ तेर यहीं खड़े रहो मैं जरा इस पेड पर चड़ लू मेंधक बोला, अपने साथ मुझे भी पेड पर ले चलो गिलहरी ने कहा आओ, मेरी पेड पर बैठ जाओ तुम मुझे खूब अच्छी तरा से पकड़े रहना ताड के पेड पर जाकर गिलहरी ने मेंधक को एक पत्ते पर बिठा दिया कुछ तेर के बाद गिलहरी तो एक ही छलांग में पेड से नीचे उतर गई लेकिन मेंधक जाती हुई गिलहरी को आखे फाड कर पेड पर ही बैठा देखता रहा मेंधक मन ही मन बोला गिलहरी से दोस्ती की ताड पर डेरा डाला शादी तो एक ओर पेड से नीचे उतरना भी पढ़ गया भारी गिलहरी आगे बढ़ गई मेंधक उताफला होकर जट से ताड पर से नीचे कोदा और उसकी प्राण निकल गए